Hello, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे एक अच्छी क्रीम के बारे में। दोस्तों, अगर आप दोस्तों सोराइसिस, एक्जिमा, लालपन, खुजली से परेशान है तो दोस्तों यह वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले अगर हमारी health medicine gyan hindi चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस कर लें। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे mometasone cream ip elmovel gel के बारे में। दोस्तों elmovel cream एक प्रकार की दवा है जिसे दोस्तों टॉपिकल स्टेरॉयड के रूप में जाना जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल त्वचा की कुछ परिस्थितियों में किया जाता है, जैसे कि दोस्तों एक्जिमा, सोराइसिस, डर्मेटाइटिस और रेस के इलाज के लिए किया जाता है। दोस्तों यह सूजन, खुजली और लालपन जैसे लक्षणों को कम करने में मदद करती है और दोस्तों ठीक करने का काम करती है। दोस्तों इस क्रीम के बारे में अब हम जान लेते हैं। दोस्तों इसकी अगर ब्रांड की अगर बात की जाए तो दोस्तों यह एक अच्छे और एक फेमस ब्रांड की तरफ से जिसका नाम है लीफोर्ड। दोस्तों लीफोर्ड ब्रांड काफ़ी स्किन रिलेटेड प्रोडक्ट लाता रहता है और सेफ प्रोडक्ट लाता रहता है। दोस्तों पैकेजिंग प्राइजिंग की बात की जाए तो दोस्तों देखिए इसका पैकेजिंग काफ़ी शानदार पैकेजिंग आता है और इसका जो 15 ग्राम की पैकेजिंग है इसका प्राइजिंग, वैसे तो दोस्तों इसका प्राइजिंग ज़्यादा आता है, लेकिन दोस्तों यह आपको 80 से पचासी रुपये के बीच आसानी से किसी अच्छे मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध हो जाती है। इसको दोस्तों डॉक्टर भी सजेस्ट करते हैं अपने पेशेंट को दोस्तों, क्योंकि ये दोस्तों बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। इसका रिजल्ट आपको 4 से 5 दिन में देखने को मिलता है। आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके अंदर यूज होने वाले इंग्रेडिएंट में इसके अंदर mometasone का यूज किया गया दोस्तों, जो कि एक अच्छा इंग्रेडिएंट है। इसके साथ में इसमें क्लोरीसोल का भी यूज किया गया दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट माना जाता है। दोस्तों अगर आप इसको नियमित रूप से एक वीक तक इस्तेमाल करते हैं करते हैं तो दोस्तों आप इन सभी समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर पाएंगे। दोस्तों ये आपकी जो भी समस्या है दोस्तों, एक्जिमा, सोराइसिस से संबंधित या फिर खुजली से संबंधित, लालपन से संबंधित, ये सभी समस्या ठीक हो जाने के बाद दोस्तों तब भी दोस्तों आपको इसको इस्तेमाल करना है। दोस्तों 4 से 5 दिन और लगाना है दोस्तों ठीक होने के बाद भी, क्योंकि दोस्तों ताकि वो आपकी जो समस्या है वो दोबारा ना हो और जड़ से ख़त्म हो सके। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि दोस्तों जैसे ही समस्या ठीक होती है, जैसी प्रॉब्लम ठीक होती है, वह तुरंत बंद कर देते हैं कोई भी क्रीम या दवाई को ले ले रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए दोस्तों, हमको उसके बाद भी ट्रीटमेंट जारी रखना चाहिए 3 से 4 दिन, ताकि वो कंप्लीट ठीक हो सके। आप इसको किसी अच्छे स्किन डॉक्टर की देखरेख में यूज कर सकते हैं, ताकि दोस्तों आपको सही तरीके से कंप्लीट रिजल्ट मिल सके और आप सही हो सकें। दोस्तों अगर आपका elmovel cream से संबंधित कोई भी क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अन्य किसी प्रोडक्ट से रिलेटेड रिव्यू देखने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।